नमस्कार हम प्रियजनों, आप देख रहे हैं BHU Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बहुत सारे बच्चों की इंक्वायरीज आ रही है, सर स्लॉट कैसे भरें या स्लॉट वन के साथ साथ स्लॉट टू फिलअप करना जरूरी है क्या? ये तमाम बातें हम लोग इस वीडियो में समझेंगे। ध्यान दीजिएगा, जिनका भी सपना CUET के थ्रू किसी विश्वविद्यालय में एडमिशन लेना है वो आने वाली हर एक वीडियोज को देखे और अपनी प्रिपरेशन अच्छे से करते रहे। BHU Pathshala का Course JOIN करने के लिए डिस्क्रिप्शन में एक नंबर है, उस पर आप कॉल और Whatsapp करके इंक्वायरी कर सकते हो और Course अच्छा लगे तो आप ज्वाइन भी कर सकते हो। ठीक है, अभी हम लोग शुरू करते हैं थोड़ा सा ये समझने का कि स्लॉट वन स्लॉट टू है क्या। CUET का पैटर्न एक बार जो बच्चे नए देख रहे हैं उनको समझा देता हूं। ये देखो आपका CUET है, ठीक है, इसमें आपके S1 यानी फर्स्ट सेक्शन, S2 यानी सेकंड सेक्शन, S3 यानी थर्ड सेक्शन। थर्ड सेक्शन को ही जीटी बोलते हैं, जो कि आपके बहुत सारे यूनिवर्सिटी में कंपलसरी कर दिए गए। S1 यानी लैंग्वेज रखे गए हैं 19 और 20 का अपना कॉम्बिनेशन है, और उसके बाद S2 जो है वो डोमेन बेस्ड है। इतना तो सबको समझ में आता है। अब ये चूज जो सेक्शन है ये स्लॉट के बेसिस पर रखा गया। ये स्लॉट इसलिए बनाया गया है जिससे कि आपका पेपर फर्स्ट मीटिंग और सेकंड मीटिंग में हो सके, क्योंकि अगर ये दोनों स्लॉट के पेपर एक साथ करा दिए जाएंगे तो कम से कम आपको बैठना पड़ेगा साढ़े चार से पांच घंटे, इतना बैठना पड़ सकता है। उस टाइम ड्यूरेशन को कम करने के लिए, यानी आपका दो घंटे ढाई घंटे में पेपर हो जाए, इसलिए यहाँ पे स्लॉट बनाया गया है, पेपर कराने में आसानी हो। स्लॉट वन और स्लॉट टू, ठीक है, ये फॉर्म फिल फिल करते वक्त आपको लगभग सेकंड के लास्ट स्टेज में मिलता है स्लॉट फिलअप कर, पेमेंट के जस्ट पहले पता चलता है कि आपको स्लॉट चूज करना है। स्लॉट में जब पहले में जाते हो तो वहां पे लैंग्वेज चूज करना रहता है, जिसमें दो लैंग्वेज वहां पे ऑप्शन दे रखा है। आप कोई भी हिंदी इंग्लिश कुछ भी चूज कर सकते हो, चाहे दोनों चूज कर सकते हो। जैसे BHU BA की बात करें तो हिंदी या इंग्लिश दोनों में से कोई एक चूज कर सकते हो, ठीक है। बाकी अगर आपको जेएमआई में जाना है या जेएनयू में जाना है तो वहां पे आप कोई फॉरेन लैंग्वेज अगर ऑनर्स करना है तो वो चूज कर सकते हो। साथ साथ डोमेन में भी यहाँ दो कंडीशन रखे गए, यानी दो डोमेन भी फिलअप कर सकते हैं। यानी अगर किसी को इलाहाबाद में हिस्ट्री चाहिए या फिर इलाहाबाद में किसी को पॉलिटिकल साइंस चाहिए तो वो अपना यहाँ पे एंशिएंट हिस्ट्री डाल सकता है और सेकंड आपका वो पॉलिटी डाल सकता है, ठीक है। इस तरीके से वो डोमेन चूज कर सकता है, दोनों भी चूज कर सकता है, कोई एक भी चूज कर सकता है। जीटी जो है वो वहां पे बस फर्स्ट स्लॉट में एस या नो करना है। ध्यान दीजिएगा, जीटी का ये कंडीशन है कि बस फर्स्ट स्लॉट में ही वो फिलअप होगा, क्योंकि भाई जीटी बस एक ही बार देना है, सेकंड स्लॉट में वो देने का कोई मतलब भी नहीं निकलता है। जब आपको फर्स्ट स्लॉट में ही जीटी आप दे दियो तो कोई जरूरत नहीं है कि आप सेकंड में भी जाके जीटी दो, क्योंकि जीटी एक बार ही देना है, तो वो फर्स्ट स्लॉट में ही जीटी दे देते। देखो यहाँ पे सेकंड स्लॉट बनाने का रीजन ये है कि बहुत सारे लोगों की Course चॉइस से ज्यादा है, और बहुत सारे लोग जो हैं वो फर्स्ट स्लॉट में ही अपनी लिमिटेशंस को आराम से कंफर्ट जोन में रखते हैं, इसीलिए फर्स्ट, फर्स्ट स्लॉट में ही इतनी चीजें रख दी गई हैं कि आराम से एक नॉर्मल फाइनली फोकस डेडिकेटेड बच्चा जो है फर्स्ट स्लॉट फिलअप करके अपना एडमिशन किसी यूनिवर्सिटी में करा सकता है। जैसे अब किसी को BHU BA करना है तो बस वो लैंग्वेज में एक लैंग्वेज और जीटी चूज करके अपना BHU BA का फॉर्म डालेगा और अपना BHU BA क्रैक करेगा। जिसको इलाहाबाद जाना है वो बस डोमेन चूज करेगा, उसका फर्स्ट स्लॉट में काम चल गया। जिसको जेएमआई जाना है फर्स्ट स्लॉट फिलअप करेगा, उसका जेएमआई में निकल जाएगा। अब सेकेंड स्लॉट की जरूरत क्यों पड़ेगी? सपोज एक लड़के को बीए के साथ साथ बीएससी भी करना है। अब बीए में तो उसने क्या करा, यहां पे ध्यान से समझना कि बीए, बीएससी, बीएलएलबी तीन कोर्सेज इस एक लड़के को करने हैं। उसने बीए के लिए सबसे पहले क्या करा, BHU में एक लैंग्वेज चूज करा, ठीक है, फिर उसके बाद डोमेन छोड़ दिया क्योंकि बीए के लिए बस उसको जीटी चाहिए, जीटी भर दिया। अब उसके पास दो डोमेन बचा हुआ है, एक लैंग्वेज बचा हुआ है। करना है क्या उस लड़के को, बीए, बीएलएलबी और बीएससी, ठीक है, ध्यान से देखो, बीए, बीएलएलबी और बीएससी, ठीक है, तीन कोर्सेज करने हैं। बीए तो हो गया इसका। अब बीएलएलबी में आते हैं। बीएलएलबी के लिए यहाँ पे BHU में लीगल रखा गया है, लीगल स्टडीज, ठीक है, लीगल स्टडी फिलअप करा, एक डोमेन खत्म। अब इसके पास एक डोमेन बचा हुआ है। मैंने बताया उसको बीएससी भी करना है। अब एक डोमेन बीएससी करने के लिए रिक्वायरमेंट जो है, अगर किसी यूनिवर्सिटी में सपोज उस लड़के को खुद एज ए ऑनर्स में दो डोमेन चूज करना हुआ, यानी उसको केमिस्ट्री से भी ऑनर्स करने के चांसेस बन रहे हैं और वो लड़का अगर बायो से है उसको बायो में भी ऑनर्स करने का ऑप्शन मिले तो भी करना चाहता है। अगर वो यूनिवर्सिटी जो है ये कंडीशन रखी है कि बारहवीं में आपका, बारहवीं में आपका बीएससी में बायो और केमिस्ट्री होना बहुत जरूरी है, सॉरी बारहवीं में आपका बीएस, बायो और केमिस्ट्री होना जरूरी है, तो वो तो यहां पे ले तो लिया, लेकिन यहां पे एक ही डोमेन था, इसलिए उसने यहां पे केमिस्ट्री चूज करा और सेकंड स्लॉट में आके उस फिर उसने क्या चूज करा, फिर आके वो यहां पे बायोलॉजी चूज करा। समझ में आ रहा है मेरी बात? ये चीजें आप जो बच्चा इसको फिलअप कर रहा है वो इस कंडीशन को समझ रहा होगा। जैसे कि एक लड़का एग्रीकल्चर का है, मैं बीएससी एजी कर देता हूं इसको। अब बीएससी एजी के लिए फिर वहां पे डोमेन स्पेसिफिक चूज करना पड़ेगा कि उनका मैथ होना जरूरी है, उनका बायोलॉजी होना जरूरी है, उनका एग्रीकल्चर होना जरूरी है। अब ऐसे में वो लड़का फिर से यहाँ डोमेन नहीं फुलफिल कर पाएगा। अब उसको सपोज कि केमिस्ट्री से भी ऑनर्स चाहिए और उसको बीएससी से भी ऑनर्स चाहिए, एजी से भी ऑनर्स चाहिए, तो यहाँ पे भी डोमेन फिल करेगा, यहाँ पे भी डोमेन फिल करेगा। सेकंड स्लॉट में जो डोमेन की संख्या रखी गई वो चार रखी गई है। ये वैरायटी बढ़ाई गई है कि क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कि सपोज अब इसमें एक लड़का क्या करेगा कि नहीं मुझे जेएमआई में जाके ये वाला भी ऑनर्स करना है, जैसे कि अब बीकॉम बच्चों को ले लो, जिनको जो एम ए, जो इकोनॉमिक्स से आगे कर, कुछ बढ़ना चाहते हैं, अब उनको बीए भी करना है, बीकॉम भी करना है, बीएलएलबी भी करना है। ऐसा होता है बारहवीं के बच्चे के पास बहुत वैरायटी होती है। जो बारहवीं के मैथ्स ग्रुप के बच्चे हैं उनके पास तो पूरा लड्डू लड्डू होता है। वो बीकॉम का भी फॉर्म फिलअप कर सकता है क्योंकि मैथ्स से पढ़ा हुआ है, वो बीए भी कर सकता है क्योंकि लैंग्वेज और जीटी ही चाहिए, वो बीएससी एग्रीकल्चर भी कर सकता है तो उसके लिए डोमेन की संख्या बढ़ानी पड़ेगी, इसलिए सेकंड स्लॉट की जरूरत पड़ेगी। उसको बीएलएलबी भी करना है क्योंकि बीएलएलबी में कोई जरूरत नहीं है कि नहीं आप लीगल पढ़े हो बारहवीं में, वो फ्री है, एकदम फ्री प्लेटफॉर्म है, तो वो क्या करेगा, एक डोमेन लीगल के लिए चाहिए, फिर सेकंड स्लॉट में आएगा। यानी सेकंड स्लॉट की जरूरत है जिसकी रिक्वायरमेंट ज्यादा है। ऐसे में सेकंड स्लॉट में आके D one, D two, D three, D three, D four जाके वो वहां फिलअप कर सकता है। साथ में मैंने भी सेकंड स्लॉट में लैंग्वेज नहीं लिखा, यहाँ पे कुछ लैंग्वेज भी जरूरत पड़ती है, अगर किसी को फिलअप करना है तो भर सकता है। आई होप कि आपके स्लॉट वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी। ध्यान देना, अगर आपका बस फर्स्ट स्लॉट में ही काम चल जा रहा है तो फर्स्ट स्लॉट में ही काम कर लेना, सेकंड स्लॉट में एंट्री लेने की जरूरत नहीं है। सेकंड स्लॉट क्योंकि जैसे ही जाते हो, अगर इसका 600 पेमेंट है शायद आई थिंक, तो ये आपका 1200 हो जाएगा, यानी 600 यहां भी हो जाएगा। सेकंड स्लॉट में आते ही आपके पेमेंट बढ़ जाएंगे क्योंकि पेपर भी दूसरा हो रहा है। इस बात को ध्यान रखिएगा। कोशिश करिएगा कि आप अपने कोर्सेज को बढ़ाओ, अगर सेकंड स्लॉट में जाता है तो सेकंड स्लॉट में भी ले जाओ। यहां पे एक बात मैं कंफर्म कर दूं, जो मेरा कमिंग वीडियो है वो है एडिटिंग का ऑप्शन आएगा कि नहीं, क्योंकि बहुत से लोगों ने फॉर्म गलत भर दिया है, ये प्रॉब्लम आ रही है। तो मैं वो जस्ट इसके बाद एक वीडियो दे रहा हूं, उसको देख लेना, बेल आइकन प्रेस कर लो जिससे मेरा कोई वीडियो मिस ना होने पाए। अगर BHU Pathshala देख रहे हो तो इसका मतलब आप एक बहुत ही बेहतर वीडियो देख रहे हो वो पूरे इंडिया लेवल पे, क्योंकि मैं चीजों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रहा हूँ। आई होप आप समझ भी रहे होगे, ठीक है। तो मुस्कुराना बिल्कुल ना भूलें। हर हर महादेव, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। जिनको भी Course JOIN करना है, मैं एक बार नंबर यहाँ पे टाइप कर देता हूँ, ठीक है, 9519383272, ठीक है, ये थ्री टू है, ये थ्री टू है, सेवन टू है, पंचानवे उन्नीस अड़तीस बत्तीस बहत्तर, ठीक है। और like this video, subscribe this channel और मुस्कुराना बिल्कुल ना भूलें। हर हर महादेव।